शोभा सिर्फ लड़कों को गाली।
अरे एक बार हंस तो दिया। एक ही जोक पे कितनी बार हंसूँगा?
जब एक जोक पे बार बार हंस नहीं सकते तो एक गम पे बार बार रोते क्यों हो मेरे दोस्त?
सभी मित्रों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज 23 तारीख है, दो दिन बाद ThankGod नामक एक पिक्चर रिलीज हो रही है। अगर आपने ट्रेलर देखा है तो सबसे पहली बात जो आपके मन में आ रही होगी कि शी कितना खराब वीएफएक्स है, और दूसरी बात इसमें भगवानों का मजाक क्यों उड़ाया है। ज़्यादा सोचने पर इस पर गुस्सा भी आ रहा होगा, पर अगर उसको भूल जाए और आगे चले जाए तो इसमें कॉमेडी है, अच्छी खासी कॉमेडी देख के तो लगती है। Ajay Devgn है, गोलमाल के मूड में है, तो कॉमेडी तो अच्छी हो सकती है। हालांकि जो दूसरा हीरो है उसकी चॉइस मुझे अच्छी नहीं लगी, किसी और को ले लेते तो अच्छा होता, पर अब पिक्चर बन चुकी है तो कंप्लेन करके कोई फ़ायदा नहीं है। तो भी प्रश्न ये है कि 25 तारीख को ये पिक्चर देखने जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। इसके बारे में बात करने से पहले मैं एक विचार व्यक्त करना चाहता हूँ कि 25 तारीख को क्यों? दीपावली की छुट्टी तो शुक्रवार से मतलब 21 तारीख से ही शुरू हो रही है, तो 25 तारीख जो कि मंगलवार है और छुट्टी का दिन भी नहीं है, तो रिलीज़ करने का क्या पॉइंट है? आ, लेकिन इन्होंने सोचा है, बिना दिमाग लगाए नहीं किया है। इनको पता है कि क्योंकि दीपावली की छुट्टी लॉन्ग वीकेंड पर आ रही है, लोग बाहर घूमने जाएंगे, तो इनकी पिक्चर कौन देखेगा, कमाई कैसे होगी? तो वो चाहते हैं कि लोग बाहर घूमने जाए, फिर उसके बाद दीपावली मनाए और फिर वापस जब घर आए तब इस पिक्चर को देखने जाए। और ना वैसे देखा जाए तो छुट्टियां ख़त्म नहीं हो रही है, बच्चों को दीपावली की लंबी छुट्टी होती है और ये पिक्चर देख के ऐसा ही लगता है कि बच्चों के लिए बनाई है, तो कमाई अच्छी होनी चाहिए अगर पिक्चर थोड़ी भी अच्छी है तो। तो चलो इसके कथा के बारे में बात करते हैं। तो इस कथा का मुख्य पात्र है एक व्यक्ति जिसका नाम है आयान कपूर। कितना बोरिंग और अनक्रिएटिव नाम है, ऐसा लगता है बॉलीवुड के किसी प्रोड्यूसर को खुश करने के लिए रखा है। तो होता यह है कि आयान कपूर अपने जीवन से पूरा तंग आ चुका है, उसके साथ कुछ भी अच्छा नहीं होता, वो फ्रस्ट्रेटिया हो चुका है और फिर वो चाहता है कि बस ख़त्म हो जाए, ख़त्म हो जाए, ऐसे बोलता रहता है, लेकिन उसको मरना नहीं है, ऑब्वियसली किसको मरना होता है। तो फिर क्या होता है कि उसके साथ एक एक्सीडेंट हो जाता है और वो कोमा में चला जाता है, और तब वो चला जाता है स्वर्ग में। स्वर्ग नहीं, वो सीजी के दरबार में चला जाता है। सीजी माने Chitragupt. अब Chitragupt को सीजी क्यों बुलाया है, इसके बारे में आगे चर्चा करते हैं। तो Chitragupt आता है, उसको बोलता है कि तुमने जो जीवन में पाप किया है या फिर पुण्य किया है, उस हिसाब से तय होगा कि तुम स्वर्ग जाओगे कि नर्क जाओगे।
तो फिर जो सीजी है ना, वो उसको उसी का जीवन फिर से दिखाता है और ऐसे दृष्टिकोण से कि उसने कहाँ कहाँ गलतियाँ की है, वो लाइन से दिखाता है कि तुमने ये गलत किया है, तुम्हें गुस्सा बहुत आता है, तुम लोगों को नीचा दिखाना तुम्हें पसंद है, तुम्हारे जीवन में जो भी अनसक्सेसफुल, क्या बोलते हैं उसको, फेलियर, जो भी नहीं, जो भी क्या मतलब, हाँ, जो भी होता है ना कि अच्छी चीज़ें नहीं हो रही है, तुम्हें जलन होती है तुम्हारी बीवी के सक्सेस से, ये गलत है। सब चीज़ तुम गलत जाते हो और इसलिए तुम मेरे क्या बोलते हैं, पापा का पापा, पाप का घड़ा भर चुका है और इस पाप के घड़े को तुम्हें खाली करना होगा, वरना तुम्हें नर्क जाना है। तो मतलब ऐसा कुछ तो डराता है, धमकाता है। और फिर अंत में क्या होता है कि वो जो लड़का है, मतलब अयान कपूर, अजीब सा नाम है, तो फिर वो वापस जिंदा हो जाता है, कोमा से उठ जाता है और उसको लगता है कि मेरा जीवन कितना अच्छा है, मैं बेकार में उसको लेके रो रहा था। तो अभी से मैं ऐसा निर्णय लेता हूँ कि मैं जीवन अच्छे तरीके से बिताऊंगा, सबसे प्यार से रहूँगा और कड़ी मेहनत करूँगा अगर मुझे जीवन में सफल होना है तो। अच्छा चलिए, ये सब तो ठीक है, लेकिन सीजी मतलब Chitragupt, यमराज और ये जो स्वर्ग लोक जैसा बनाया है जो पृथ्वी से थोड़ा दूर बादलों में है, ये क्या है? क्या ये सचमुच ऐसा है उस दुनिया में जहाँ पे लोग मर के फिर उनके जीवन को देखा जाता है, परखा जाता है और फिर निर्णय लिया जाता है कि तुम स्वर्ग जाओगे कि नर्क जाओगे? क्या ये सच है? क्या ये सत्य है? तो मेरा मानना है कि नहीं। जिस दिन उसके साथ एक्सीडेंट होता है ना, उस दिन से एक दिन पहले उसकी माँ के साथ वो बात करता है और उसके साथ कुछ फ्रस्ट्रेट आ जाता है और फिर वो क्या होता है कि वो माँ उसको समझाती है कि देखो बेटा, तुम्हें अच्छे से रहना चाहिए, वरना फिर वो समझाती है कि Chitragupt करके एक होता है, यमराज करके होता है, जो अपने जीवन को परखता है और मतलब वो सब चीज़ें होती हैं। और क्योंकि ये सब वो सोचता है, इसके वजह से जब वो कोमा में होता है और जो कहते हैं ना, मरने समय हमारे जीवन के जो भी पल है वो ऐसे फ्लैशबैक की तरह आते रहते हैं, इसके साथ वो होता है और वो देखता है ये सारी चीज़ें। तो Chitragupt और यमराज, ये सारी चीज़ें उसने देखी हुई रहती है। असल जीवन में कुछ नहीं होता। असल जीवन में जो उसके दिमाग में होता है ना, उनमें से सारी उठाई हुई होती है। उदाहरणार्थ, उसने Ajay Devgn को देखा है सिंघम में, तो फिर उसको वहां से उठा लिया। दूसरे एक्टर्स है जो उसके शायद उसके जीवन में कुछ पात्र है, उनको वहां से उठा लिया। जो जगह दिखाई है वो भी उसने कहीं तो देखी होगी किसी पिक्चर में, तो वहां से उठा लिया। और एक नकली सा दुनिया बना दी जिसमें Chitragupt है, यमराज है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यमराज और Chitragupt नहीं है, लेकिन जिस तरह का नकली चित्रीकरण किया है वो ये दिखाने के लिए किया हुआ है कि जो वो देखता है वो असली नहीं है।
मेरा ये कहने का एक बड़ा ठोस कारण है, एकदम निश्चित। अगर आप Chitragupt का सिंहासन देखोगे, मतलब जहाँ पे वो बैठता है, उसके पीछे का जो स्ट्रक्चर देखा है तो आपको वो देखा हुआ लगेगा, क्योंकि वो एग्जैक्ट स्ट्रक्चर वैसा का वैसा Thor नामक जो एमसीयू की पिक्चर है उसमें से उठाया है। अब ऐसा लगेगा कि उसको चोरी किया है, परंतु ये चोरी नहीं है। ऐसा हो सकता है कि ये जो पुलिस वाला है जिसका नाम ओह अयान कपूर है, वो Thor देखता है एक दिन पहले या फिर कुछ दिन पहले अपनी बेटी के साथ, और Thor का जो सिंहासन है वही से उसके दिमाग में जो छप जाता है चित्र, और वो जब मरने रखता है, कोमा में होता है, तब वो सिंहासन वैसा का वैसा दिखता है, इसीलिए वो वैसा है। ये कथा से उसका कनेक्शन है और इसीलिए वो सब नकली नकली सा लगता है, थोड़ा बजट वाला लगता है, जिसमें पैसा इतना खर्च नहीं किया है असली दिखाने में, और मजाक किया दिखाया है, क्योंकि उसने साथ में गोलमाल भी देखा और वो गोलमाल वाला Ajay Devgn भी देखा, तो मतलब ऐसी चीज़ें मिलाकर ये कथा बनती है। अब ये सब बकवास करने के बाद फिर भी मन में प्रश्न आता है कि क्या इस पिक्चर को देखे या ना देखे। मेरा मानना है कि देखने में कोई बुराई नहीं है, अच्छी कॉमेडी होगी, देखने में मज़ा आएगा, परंतु सिर्फ एक कारण से आप ना देखे ऐसा मैं कहना चाहता हूँ। वो कारण है वो जो दूसरा हीरो है, अगर आपको उसकी एक्टिंग पसंद नहीं है तो हो सकता है कि भले ही इसमें कॉमेडी हो, लेकिन उस जिस तरीके से वो बोलता है वो आपको पसंद ना आए, तो ये एक कारण हो सकता है पसंद ना आने का पिक्चर। लेकिन अगर वैसा नहीं है कोई कारण तो ये पिक्चर मज़ा आएगा, देख सकते हैं। और अगर देखोगे तो ज़रूर बताना कि इस पिक्चर को देख के आपको कैसा लगा, कमेंट्स में बताना। और अगर मैं देख लेता हूँ तो मैं इसके बारे में अवश्य बात करूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद और फिर से सबको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं।